Just go ahead, all right?
I know the lines.
तो हेलो दोस्तों, welcome to horror land. आज की हमारी मूवी एक popular horror slasher movie X का सीक्वल होने वाला है। X मूवी में आपको याद ही होगा जहाँ पर Pearl ने Maxxxine के सभी साथियों को बहुत ही ब्रूटली मार दिया था, लेकिन एक अकेली Maxxxine थी जो कि Pearl और उसके हस्बैंड को मारकर वहां से जिंदा बचकर भाग निकली थी। और अब इस मूवी में उस इंसिडेंट के बाद की स्टोरी को दिखाया गया है जहां पर Maxxxine अपनी लाइफ में कुछ बड़ा करना चाहती थी। अब मैं आपको बता दूं कि इन दोनों मूवी का एक प्रीक्वल भी है जहां पर Pearl की स्टोरी दिखाई गई है कि कैसे उसे किसी भी चीज़ की आज़ादी नहीं मिली थी और तब से उसने अपने पेरेंट के साथ में कई लोगों को बहुत ही ब्रूटल तरीके से मार दिया है और अपने बुढ़ापे तक आते आते उसका वही किलर नेचर खत्म नहीं हुआ था। मैंने दोनों मूवी के ऑलरेडी वीडियो बनाए हुए हैं, तो अगर आपने पहले उन वीडियो को नहीं देखा है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक डाल दूंगा। और एनीवे, तो अब हम X फ्रेंचाइजी के सीक्वल मूवी Maxxxine की कहानी को एक्सप्लेन करते हैं। तो अब MaxxxineMovie की कहानी शुरू होती है 1959 के एक वीडियो टेप से, जहां पर एक छोटी बच्ची चर्च के लिए डांस प्रैक्टिस कर रही थी। उसके पिता एक रिलीजियस आदमी थे और वो अपने बेटे को अपने जैसा बनाना चाहते थे। उन्होंने अपने बेटे को एक इम्पोर्टेंट बात सिखाई थी, I will not accept a life I don't deserve. देखकर ऐसा लग रहा था कि वो लड़की अपने पिता से बहुत ही प्यार करती है। फिर इसके बाद में बेटा डेविस नाम के फेमस पर्सन की कही हुई एक लाइन हमें दिखाई जाती है कि एक बिजनेस में जब तक तुम एक मॉन्स्टर न बनो तब तक एक स्टार नहीं बन सकते। मतलब कि किसी भी मामले में मॉन्स्टर बनकर पहले खुद के बारे में सोचना होगा, तब तुम अपनी लाइफ के स्टार बन सकते हो। फिर समय आता है 1985 का, जहां पर Maxxxine को देखते हैं जो कि हॉरर मूवी के लिए ऑडिशन देने के लिए आई थी। उस मूवी के डायरेक्टर प्रोड्यूसर सभी को ये पता ही था कि Maxxxine एक पोर्न स्टार है और एक स्ट्रिप क्लब में भी काम करती है, लेकिन Maxxxine को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता था कि वो कौन है और क्या काम करती है। उसे तो बस Hollywood का एक बड़ा स्टार बनना था। अब उसकी एज 33 थी और उसने बहुत सी अडल्ट मूवी में काम किया था, बट लोगों के बीच में वो इतना ज़्यादा फेमस नहीं थी, तो इसलिए वो Hollywood मूवी में आना चाहती थी ताकि हर घर में उसकी बातें हों और पूरी दुनिया में वो फेमस हो सके। उसकी बातें सुनकर फिल्म के जजेस उसे कुछ एक्ट करने को कहते हैं, जिसे Maxxxine बहुत ही अच्छी तरीके से करती है क्योंकि उसे एक हॉरर सीन करना था। और कुछ साल पहले Pearl ने उसके साथ में जो कुछ भी किया वो चीज़ें अभी भी Maxxxine को हॉन्ट करती थी, तो इसीलिए उसकी एक्टिंग काफ़ी नेचुरल और रियलिस्टिक थी। और सबसे ज़्यादा इम्प्रेस फिल्म के डायरेक्टर एलिजाबेथ हुई थी। अब फिल्म के कुछ बोल्ड सीन के लिए जजेस Maxxxine को उसके ब्रेस्ट दिखाने को कहते हैं और Maxxxine बिना किसी प्रॉब्लम के अपने कपड़े उतार कर उन्हें अपने ब्रेस्ट दिखा देती है। अब यहाँ पर एटीज़ के टाइम पर Hollywood और अमेरिका में बहुत कुछ चल रहा था, यूथ ड्रग के नशे में फंस चुके थे। मूवी सैटेनिक थीम पर बनने लगी थी। वहाँ के सॉन्ग भी बहुत ही ज़्यादा सैटेनिक वाले थे। लोग भगवान से ज़्यादा सैटन की पूजा करते थे। कई जगहों पर सीक्रेटली सैटेनिक रिचुअल हो रहे थे और ऊपर से एक नाइट स्टॉकर नाम का किलर लोगों को ब्रुटली मार रहा था और पुलिस उसे पकड़ने में भी नाकामयाब थी। फिर इधर ऑडिशन देने के बाद में Maxxxine अपने स्ट्रिप क्लब में जाती है और वहीं पर पॉर्न वीडियोस भी शूट किए जाते थे। Maxxxine जब अपना मेकअप कर रही थी, तब उसकी फ्रेंड एम्बर उसे एक पार्टी के बारे में बताती है, जो कि हिल्स पर बने एक मेंशन पर होने वाली थी और वहाँ पर बहुत ही बड़े बड़े लोग आने वाले थे। एम्बर Maxxxine को भी उसके साथ में पार्टी में चलने के लिए इन्वाइट करती है, लेकिन Maxxxine वहाँ पर जाने के लिए मना कर देती है, क्योंकि फ़िल्म के पहले वो किसी भी कंट्रोवर्शियल पार्टी में नहीं जाना चाहती थी। यहाँ पर हम देख पाते हैं कि Maxxxine ने अभी भी ड्रग लेना नहीं छोड़ा था और X मूवी के टाइम पर वो इसी तरीके के ड्रग को लिया करती थी। फिर काम खत्म करने के बाद में Maxxxine अपने घर पर आती है, जहाँ पर उसे उसके एजेंट और उसकी वकील लेरी का कॉल आता है, जिससे उसे पता चलता है कि वो म्यूज़िक वीडियो में सिलेक्ट नहीं हुई है, लेकिन उसे एलिजाबेथ की हॉरर मूवी के लिए सिलेक्ट कर लिया गया है। इसे सुनकर Maxxxine बहुत ही खुश होती है और ये बात वो अपने सबसे अच्छे फ्रेंड लियोन को बताती है। लियोन Maxxxine के सामने वाले अपार्टमेंट में रहा करता था और उसकी एक वीडियो लाइब्रेरी थी जो कि उसी बिल्डिंग के नीचे थी। Maxxxine को फ़िल्म में मिलने की बात से लियोन काफ़ी ज़्यादा खुश था, क्योंकि अब Maxxxine का नाम भी बड़े बड़े सेलिब्रिटीज के साथ में लिया जाएगा, जिन्होंने अपने Hollywood करियर की शुरुआत हॉरर मूवी से की थी। ऊपर से Maxxxine को Puritan II मूवी का काम मिला था, जिसका प्रीक्वल एक बहुत ही सक्सेसफुल हॉरर मूवी थी और मूवी के सेकंड पार्ट के लिए लोग काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थे। इस फ़िल्म से Maxxxine बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल होने वाली थी। अब वहाँ से Maxxxine अपने काम स्ट्रिप क्लब में आती है। वहाँ पर एक रूम था जिसके बीच में ग्लास वॉल थी। उसके एक तरफ़ Maxxxine सेडक्टिव डांस कर रही थी और ग्लास के दूसरी तरफ़ एक पर्सन उसका डांस देख रहा था। उस पर्सन ने ब्लैक लेदर जैकेट और ग्लव्स पहने हुए थे। वो पर्सन Maxxxine को देख सकता था, लेकिन Maxxxine उसे नहीं देख सकती थी। उस पर्सन के रिएक्शन से ऐसा लग रहा था कि वो Maxxxine के डांस से बिल्कुल भी खुश नहीं था और उल्टा वो Maxxxine पर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा था। गुस्से में वो ग्लास पर लगे हुए एक वुडन ब्लॉक को भी तोड़ देता है। फिर काम खत्म करने के बाद में Maxxxine अपने एक फ्रेंड टेबी से मिलती है, जिससे उसे पता चलता है कि वो भी उस हिल वाली पार्टी पर जाने वाली है, जिसकी बात एम्बर ने उससे की थी। टेबी भी Maxxxine को उसके साथ में पार्टी में चलने को कहती है, लेकिन Maxxxine उसे भी मना कर देती है। अब टेबी तो वहाँ से पार्टी के लिए निकल जाती है और Maxxxine अपने घर की तरफ़ जाने लगती है, वो भी सुनसान रास्तों से, जबकि न्यूज़ में बार बार उसी नाइट स्टॉकर किलर की बातें हो रही थी। न्यूज़ रिपोर्टर लोगों को घर पर रहने और ग्रुप में बाहर निकलने को एडवाइस करती है, जबकि Maxxxine को इन सबसे जरा भी फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन कुछ ही दूर जाने के बाद में एक लड़का Maxxxine का पीछा कर रहा था। Maxxxine को भी पता चल गया था कि कोई लड़का उसका पीछा कर रहा है, लेकिन एक प्लेस ऐसी आती है जहाँ का गेट लॉक था और उससे आगे जाने का कोई रास्ता नहीं था। वो लड़का चाकू लेकर Maxxxine पर हमला करने आता है, लेकिन Maxxxine के पास में गन थी तो वो उल्टा उसे ही अपने गन के पॉइंट पर ले लेती है और उसे अपने सारे कपड़े उतारने के लिए मजबूर करती है।
वो लड़का भी अपने सारे कपड़े उतारकर जमीन पर लेट जाता है, जिसके बाद में Maxxxine अपने हिल से उसके प्राइवेट पार्ट को क्रश कर देती है और वहां से जाने से पहले वो कहती है कि आखिरी बार उसे मारने की कोशिश करने वाले पर्सन का उसने सिर क्रश कर दिया था। और यहाँ पर वो X मूवी की Pearl की बातें कर रही थी। फिर वहां से घर पर आने के बाद में Maxxxine लियोल के साथ में Puritan मूवी देखते देखते सो जाती है। तभी डोर पर कोई नॉक करता है। Maxxxine जब चेक करने जाती है तब तक वो इंसान वहां से जा चुका था। बस वहां पर एक एनवलप पड़ा हुआ था जिसमें एक वीएचएस टेप था। Maxxxine जब उस वीएचएस टेप को देखने लगती है तो वहां पर उसका वही फोन वीडियो था जो उसने Pearl मूवी के फार्म पर उस हाउस में X मूवी के टाइम पर किया था। वो वीडियो देखकर Maxxxine थोड़ी सी डर जाती है, क्योंकि अगर इस पॉर्न वीडियो में पुलिस ने उसे पहचान लिया तो Pearl के घर में हुए मर्डर में फंस सकती थी। फिर हम देखते हैं कि ब्लैक ग्लव्स पहनने वाला वही आदमी जो Maxxxine का डांस देखने गया था वो Maxxxine के घर के बाहर है और उसने वो वीडियो टेप उसके घर के बाहर रखा था और उस इंसान ने जोश नाम के एक प्राइवेट डिटेक्टिव को Maxxxine को ढूंढने का काम दिया था। वो डिटेक्टिव वो सभी काम कर रहा था जो भी वो आदमी उसे कह रहा था। फिर अब हम टेबी और एम्बर को देखते हैं जो कि पार्टी में गए थे, लेकिन वहां पर उन्हें किडनैप करके उनका वीडियो शूट किया जा रहा था और उनका किडनैप उसी ब्लैक ग्लव्स पहने उस पर्सन ने किया था। अब अगले दिन Maxxxine सोफी नाम की एक मोल्ड आर्टिस्ट के पास में आती है जो कि फिल्म के लिए उसका डुप्लीकेट मोल्ड स्कल्पचर बना रही थी। यहाँ पर Maxxxine के हाथ पर उसी गन शूट का जख्म को देखते हैं जो कि Pearl ने उसे दिया था। फिर सोफी Maxxxine के हेड से नेक तक उसे मोल्ड डालकर सामान लेने के लिए बाहर चली जाती है और वो Maxxxine को 10 मिनट तक वैसे ही बैठे रहने को कहती है। कुछ टाइम तक Maxxxine वैसे ही बैठी थी, लेकिन अचानक वो Pearl को हेलुसिनेट करने लगती है। उसे ऐसा फील होता है कि Pearl फिर से उसे अजीब तरीके से टच करके उसे अब्यूज कर रही है। Maxxxine पैनिक होती है जिससे कि वो चेयर से नीचे गिर जाती है और वो मोल्ड की वजह से सांस नहीं ले पा रही थी। किसी तरह वो उस मोल्ड को हटाकर सांस लेती है और उसकी जान बच जाती है। तभी सोफी भी वहां पर आकर उसे संभालती है। यहाँ पर पुलिस को टोबी और एम्बर की डेड बॉडी एक पार्क के लेक से मिलती है। दोनों की बॉडी पर सैटेनिक सिंबल को उनकी स्किन को जलाकर लगाया गया था। देखकर ही पता चल रहा था कि मरने से पहले उन्हें काफी ज्यादा टॉर्चर किया गया होगा। दूसरी तरफ Maxxxine को फिल्म के क्रू मेंबर से फिल्म की स्क्रिप्ट मिलती है। साथ ही उसे उसकी कार में एक एनवलप मिलता है जो कि कोई उसकी कार में छोड़कर चला गया था। उस एनवलप में उस इंसान ने अपना नंबर भी छोड़ा था और साथ ही वहां पर Maxxxine की स्कूल की फोटो भी, और वो भी उसके पूरे नाम Maxxxine मिलर के साथ में। Maxxxine उस नंबर पर कॉल करके उस इंसान से पूछती है कि उसे क्या चाहिए, तो वो Maxxxine को एक रेस्टोरेंट में मिलने के लिए बुलाता है। साथ ही उसे धमकी देता है कि अगर Maxxxine उसे मिलने नहीं आई तो पुलिस को बता देगा कि टेक्सास में Pearl के घर पर जो मर्डर हुए थे उसमें Pearl को Maxxxine ने ही मारा था। जिसके बाद Maxxxine उस पर्सन से मिलने के लिए जाती है और हम देखते हैं कि वो पर्सन और कोई नहीं बल्कि जॉन था, जॉन Maxxxine को उस ब्लैक ग्लव वाले पर्सन से मिलने को कहता है। उसके मुताबिक वो पर्सन बहुत ही खतरनाक है और उस पर्सन के कहने पर ही उसने Maxxxine को ढूंढ कर निकाला है। अगर Maxxxine उस पर्सन से नहीं मिलेगा तो पुलिस को बता देंगे कि उसने Pearl को मारा था। भले ही Pearl ने उसके सभी दोस्तों को मारा हो, लेकिन पुलिस Maxxxine को ही उन मर्डर का मेन किलर मानेगी। तब Maxxxine उसे बताती है कि उसने अपने दोस्तों को नहीं मारा था, कोई भी प्रूव नहीं कर सकता था कि उसने वो मर्डर किए थे। तब जॉन उसे बताता है कि जिस मसाकर से सिर्फ वह जिंदा निकली हो, पुलिस को सबसे पहले उस पर ही शक होगा और इससे Maxxxine का पूरा करियर खत्म हो जाएगा और उसको Hollywood स्टार बनने का सपना अधूरा रह जाएगा। ये कहकर जॉन उसे एक एनवेलप देकर वहां से चला जाता है। उस एनवेलप में Pearl के घर पर हुए मर्डर का न्यूज आर्टिकल था। फिर इसके बाद Maxxxine अपने घर पर आती है, जहां पर घर के बाहर पुलिस ऑफिसर केट और बॉबी उसका वेट कर रहे थे। उनसे Maxxxine को टैबी और एम्बर के मर्डर के बारे में पता चलता है। Maxxxine ने ही उन्हें आखिरी बार देखा था, तो इसलिए पुलिस उससे पूछताछ करने आई थी, लेकिन Maxxxine उनसे ज्यादा बात नहीं करती है और घर के अंदर चली जाती है, क्योंकि उसे ये डर था कि अगर पुलिस के सामने Pearl के घर के मर्डर की बातें आ गई तो फंस सकती है। पुलिस के जाते Maxxxine वही टेप लेकर लियोन के स्टोर में जाती है और उसको पूछती है कि ऐसी टेप कौन सी कंपनी बना सकती है। लियोन उसे कुछ इन्फॉर्मेशन दे देता है, लेकिन वो इन्फॉर्मेशन ज्यादा हेल्पफुल नहीं थी। फिर इसके बाद Maxxxine अपनी शूटिंग लोकेशन पर जाता है, जहां पर फिल्म के डायरेक्टर एलिजाबेथ से मिलती है, जिससे उसे पता चलता है कि फिल्म के प्रोड्यूसर Maxxxine को फिल्म में लेना चाहते हैं क्योंकि वो एक पोर्न स्टार है। लेकिन एलिजाबेथ को Maxxxine की एक्टिंग बहुत ही रियल लगी थी और उसका इनोसेंट फेस उसे बहुत ही पसंद आया था, तो इसलिए उसने Maxxxine को फिल्म में लेने का डिसाइड किया है। वैसे भी एलिजाबेथ जैसी हॉरर मूवी कोई भी नहीं बना सकता, तो इसलिए प्रोड्यूसर को उसकी बात माननी होगी। उसे शूटिंग लोकेशन पर बहुत सारे पॉपुलर मूवी जैसे कि साइको और कॉन्ज्यूरिंग के सेट्स दिखाई देते हैं।
तो वहीं पर एक घर में Maxxxine Pearl को देखती है, लेकिन ये बस उसका एक हेलुसिनेशन था और आजकल टेंशन की वजह से उसे बार बार Pearl के विजन आ रहे थे। वहीं पर Maxxxine ये भी देखती है कि कुछ लोग हॉरर मूवी के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि हॉरर मूवीज में सैटेनिक रिचुअल, न्यूडिटी और कई सारी खराब चीज़ें दिखाई जाती है। उन लोगों को इग्नोर करके Maxxxine वहां से जाने लगती है। फिर कुछ दूर जाने के बाद में वो नोटिस करती है कि जॉन उसका पीछा कर रहा है और उसका वीडियो भी शूट कर रहा है। तब एक जगह पर Maxxxine अपनी कार को रोकती है और कार की कीज को अपने फिंगर में फंसाकर जॉन को कई बार पंच करती है, जिससे कि जॉन की नाक टूट जाती है और उसकी नाक से बुरी तरीके से खून निकलने लगता है। जाने से पहले Maxxxine उसे धमकी देती है कि अगर जॉन ने उसका पीछा नहीं छोड़ा तो उसके साथ में और भी बुरा होगा। अब वहां से वो अपने एजेंट लेरी से मिलती है, जिसे वो जॉन के बारे में सारी बातें बता देती है। लेकिन अब उसे टेंशन हो रहा था कि कहीं उसके पास्ट की वजह से वो Hollywood में नाम न कमा पाए। तब लेरी उसे घर पर जाकर मूवी की स्क्रिप्ट पढ़ने को कहता है और बाकी जो कुछ भी होगा वो उसे संभाल लेगा। Maxxxine अब उसकी जिम्मेदारी है और वो उसे Hollywood का सबसे बड़ा स्टार बनाकर ही रहेगा। फिर Maxxxine अपने घर पर जाकर मूवी की स्क्रिप्ट पढ़ती है और उसी बिल्डिंग के नीचे लियोन अपनी शॉप पर अकेला था। तभी वहां पर वही ब्लैक ग्लव्स पहनने वाला आदमी आ जाता है, जो कि लियोन के ऊपर हमला कर देता है। वो चाकू से लियोन के गले पर एक कट मारता है, फिर वो लियोन के हाथ में एक चाकू घुसा देता है। खुद को बचाने के लिए लियोन जमीन पर ही घसीटते हुए शॉप से निकलने की कोशिश कर रहा था। तब वो इंसान लियोन की पीठ पर चाकू से लगातार वार करता है, जिससे कि उसकी पूरी बॉडी से खून निकल रहा था।
और कुछ टाइम के बाद में लियोन तड़प तड़प कर मारा जाता है। फिर वो आदमी लियोन के कान पर लगे क्रॉस वाले इयरिंग को उसके कान से उखाड़कर अपने साथ में ले जाता है और उस शॉप से बाहर निकलकर जॉन की कार में बैठ जाता है। अब अगली सुबह Maxxxine को लियोन की शॉप के बाहर पुलिस दिखाई देती है और तब जाकर उसे समझ में आता है कि लियोन की मौत हो चुकी है। जॉन के कहने पर वो उस पर्सन से मिलने नहीं गई थी, तो इसलिए उस पर्सन ने उसके दोस्त को मार दिया। पुलिस ऑफिसर कैट Maxxxine को लियोन की बॉडी दिखाती है, जहां पर उसके चेहरे पर वही सैटेनिक सिंबल बने हुए थे और अपने दोस्त को इतना ब्रूटली मरते हुए देखकर Maxxxine को काफी बुरा लगता है। कुछ देर के बाद में Maxxxine पुलिस स्टेशन पर जाती है, जहां पर पुलिस ऑफिसर कैट उसे टैबी और एम्बर की डेड बॉडी दिखाती है। उन दोनों की डेड बॉडीज पर भी वो सैटेनिक सिंबल बने हुए थे, तो इसलिए पुलिस को लग रहा था कि कोई सैटेनिक रिचुअल के लिए लोगों को मार रहा है और ये वही नाइट स्टॉकर किलर है। लेकिन फिर भी वे लोग Maxxxine से इस केस के बारे में जानना चाहते थे, क्योंकि जितने भी लोग मरे थे वे सभी Maxxxine के ही दोस्त थे और शायद उस किलर का अगला शिकार Maxxxine हो सकती थी। अगर Maxxxine उन्हें सब बातें खुलकर बताएगी तो वे लोग उसकी हेल्प कर सकते हैं, या फिर अगर कोई और लड़की उस किलर का शिकार बनने वाली थी तो वे लोग उसे बचा सकते थे। लेकिन Maxxxine के मुताबिक उसकी कोई हेल्प नहीं कर सकता है, जो होना होगा वो होकर ही रहेगा और अगर कोई दूसरी लड़की उस किलर के जाल में फंसेगी तो वो उस लड़की का ही बैड लक होगा। और ये कहकर Maxxxine वहां से अपने शूट पर चली जाती है। शूट पर एलिजाबेथ Maxxxine को मोली से मिलाती है, जो कि Puritan की एक सक्सेसफुल एक्ट्रेस थी और मूवी के सेकंड पार्ट में वो भी एक्टिंग करने वाली थी। एलिजाबेथ चाहती थी कि मोली Maxxxine को मूवी के लिए कुछ अच्छी टिप्स दे, क्योंकि ये उसकी पहली हॉरर मूवी होने वाली थी। मोली अकेले में Maxxxine को यही टिप्स देती है कि वो एलिजाबेथ की हर बात को फॉलो करे, तभी वो एलिजाबेथ के गुड बुक्स में रहेगी और उसे आगे भी काम मिलेगा। पहली फिल्म के लिए मोली Maxxxine को काफी ज्यादा सपोर्ट करती है। साथ ही वो Maxxxine को बताती है कि आज रात को वो हिल में एक पार्टी के लिए जा रही है, जहां पर उसे शायद और भी कई सारे फिल्म के ऑफर मिलेंगे। फिर इसके बाद में Maxxxine सेट पर ही इधर उधर घूमने लगती है कि तभी उसे वहां पर जॉन दिखाई देता है, जो कि अपने साथ में गन लेकर आया हुआ था। उसे उस आदमी के पास में ले जाने के लिए आया था। उसे देखकर Maxxxine वहां से भागती है और जॉन उसका पीछा करता है। एक पॉइंट ऐसा आता है जहां पर जॉन ने Maxxxine को लगभग पकड़ लिया था, लेकिन किसी तरीके से Maxxxine वहां से भागकर एक घर के अंदर छुप जाती है और वहां के डोर को लॉक कर लेती है। जॉन भी उस घर के अंदर आने वाला था, लेकिन सिक्योरिटी गार्ड उसे सेट से बाहर कर देता है, क्योंकि वो बिना परमिशन के सेट के अंदर घुस आया था। इन सब की वजह से Maxxxine बहुत ही परेशान हो चुकी थी। उसकी परेशानी उसके फेस पर भी नजर आ रही थी। इसलिए जब उसे एलिजाबेथ देखती है तो वो उसे वीकेंड की छुट्टी देती है और उसकी जो भी प्रॉब्लम्स होगी इन दोनों में खत्म करने को कहती है, क्योंकि उसे शूटिंग के टाइम पर कोई भी झमेला नहीं चाहिए था और उसका डिसीजन बिल्कुल भी बुरा नहीं था। फिर उसी रात को Maxxxine रेडी होकर एक नाइट क्लब में जाती है। उसे पता था कि उसका पीछा करते हुए जॉन वहां पर जरूर आएगा और जॉन वहां पर आता भी है, जो कि Maxxxine का पीछा करते हुए बाथरूम तक जाता है, लेकिन वहां पर Maxxxine नहीं थी। तभी वो बाथरूम का एक विंडो खुला हुआ देखता है और तब उसे समझ में आता है कि Maxxxine वहां से भाग चुकी है। जिसके बाद में जॉन नाइट क्लब की बिल्डिंग के पीछे जाता है, जहां पर Maxxxine अपने साथ में लेरी और अपने स्ट्रिप क्लब के मैनेजर जिम को लेकर आई थी। जॉन कुछ समझ पाता उससे पहले वे लोग जॉन के सर पर वार करके उसे बेहोश कर देते हैं। कुछ देर के बाद में जब जॉन की आंखें खुलती है तो खुद को एक अबेंडन बिल्डिंग में अपनी कार से बंधा हुआ पाता है और उसकी कार एक कार क्रैशर के बीच में थी, जिसे देखकर जॉन काफी ज्यादा डर गया था। वो Maxxxine से उसे बचाने की रिक्वेस्ट करता है, जिसके बदले में वो Maxxxine को उस आदमी के बारे में सब कुछ बताने वाला था, लेकिन Maxxxine को उसकी बात में जरा भी इंटरेस्ट नहीं था। और वो अपने साथियों को इशारा करती है, जिसके बाद में उस कार क्रैशर से जॉन की कार धीरे धीरे क्रैश होने लगती है और कुछ ही देर में कार के साथ में जॉन भी उस क्रैशर में पीस कर मारा जाता है और कार से बाहर आता है तो सिर्फ जॉन का खून और उसकी बॉडी के मांस के टुकड़े जो कि जिम के डॉग खाने लगते हैं। अब लेरी के हिसाब से Maxxxine को बस अपने काम पर ध्यान देना चाहिए। जॉन के मर्डर को लेकर पुलिस को कोई भी सबूत नहीं मिलेगा क्योंकि उसकी पूरी बॉडी उसके डॉग्स खा जाएंगे। वहां से जब Maxxxine घर पर आकर न्यूज़ देखती है तो उसे पता चलता है कि उसी नाइट स्टॉकर किलर ने एक और लड़की को जान से मार दिया है। तभी उसे याद आता है तभी उसे ये याद आता है कि मोली भी आज उसी हिल्स वाली पार्टी में जाने वाली थी जहां पर एम्बर और टैबी गए थे। एम्बर और टैबी को तो वो बचा नहीं पाई, लेकिन वो मोली को बचाना चाहती थी, तो इसीलिए वो उसी एड्रेस के लिए निकल जाती है जहां पर उसे उस आदमी ने भेजा था। यहाँ पर पुलिस ऑफिसर कैट और बॉबी Maxxxine का पीछा कर रहे थे ताकि वे लोग उसके जरिए किलर को पकड़ सके। कुछ ही देर में Maxxxine एड्रेस पर लिखे हुए मेंशन तक आ जाती है। उस घर के एक रूम के अंदर वही वीडियो प्ले हो रहा था जिसे हमने मूवी की शुरुआत में देखा था, जहां पर वही छोटी बच्ची अपने पिता के सामने चर्च के लिए डांस प्रैक्टिस कर रही थी। यहाँ पर हमें पता चलता है कि वो बच्ची और कोई नहीं बल्कि Maxxxine है और वो ब्लैक ग्लव्स पहनने वाला आदमी और कोई नहीं बल्कि उसके पिता अर्नेस्ट है। अर्नेस्ट भी वहीं पर था और दोनों की बातों से हमें पता चलता है कि अर्नेस्ट Maxxxine को अपनी तरह एक रिलीजियस स्पीकर बनाना चाहता था, लेकिन Maxxxine को किसी छोटी सी सिटी में रिलीजन के नाम पर कैद नहीं रहना था, तो इसलिए वो घर से भाग गई और उसने पॉर्न मूवीज ज्वाइन की, लेकिन फिर भी उसे वो फेम नहीं मिला जो कि उसे चाहिए था, तो इसीलिए वो Hollywood के एक बहुत बड़ी स्टार बनना चाहती थी। अब अर्नेस्ट Hollywood और पॉर्न मूवीज के लोगों से नफरत करता था। उसके मुताबिक ये लोग सैटन के रूल को फॉलो करते हैं और सोसाइटी को खराब कर रहे हैं, तो इसलिए उसने Hollywood एक्सपोज नाम की एक खुद की मूवी बनानी शुरू कर दी, जहाँ पर वो Hollywood और पॉर्न इंडस्ट्री से जुड़े लोगों को ब्रूटली मारकर उनका वीडियो बना रहा था और वो फाइनल सीन के लिए Maxxxine को मारने वाला था। उसके बाद में वो अपनी मूवी रिलीज करेगा। उसकी इस मूवी को देखने के बाद में किसी में भी हिम्मत नहीं होगी porn movies, satanic movies, songs बनाने और ड्रग्स बेचने की। इतने सालों से वो Maxxxine को ही ढूंढ रहा था सिर्फ उसे सजा देने के लिए। वो खुद तो एक बहुत ही रिलीजियस आदमी था, लेकिन उसकी खुद की बेटी ही इन सब गलत कामों में फंस गई और इसीलिए उसे इसकी सजा मिलनी चाहिए। अचानक अपने पिता को इस तरीके से अपने सामने देखकर Maxxxine बहुत डर जाती है और अर्नेस्ट उसकी गन भी छीन लेता है। अर्नेस्ट से डरकर Maxxxine पीछे हट रही थी कि तभी उससे एक सूटकेस स्टेयरकेस से नीचे गिर जाता है। उस सूटकेस के अंदर से मॉली की बॉडी के कटे हुए पार्ट्स निकलते हैं। इन सब के बारे में Maxxxine कुछ समझ पाती उससे पहले ही अर्नेस्ट एक प्लास्टिक बैग Maxxxine के सर पर डालकर उसका दम घोटकर उसे बेहोश कर देता है। कुछ देर के बाद में Maxxxine की जब आंखें खुलती है तो वो खुद को एक कोकोनट ट्री से बंधा हुआ पाती है। उसके चारों तरफ अर्नेस्ट के कुछ फॉलोवर थे और यहाँ पर अर्नेस्ट Maxxxine को एक विच की तरह जिंदा जलाकर मारने वाला था और इन सभी इंसिडेंट की रिकॉर्डिंग के लिए कैमरास को भी रेडी किया गया था। अर्नेस्ट Maxxxine की बॉडी पर भी गर्म लोहे से वही सैटानिक सिंबल बनाने वाला था कि तभी वहां पर पुलिस ऑफिसर कैट और बॉबी आकर उन्हें अपने कब्जे में ले लेते हैं। पुलिस को देखकर सभी फॉलोवर डर गए थे और तब अर्नेस्ट उन्हें पुलिस के खिलाफ भड़काने लगता है कि जब उनके बच्चे ड्रग, पॉन और सैटन के चक्कर में फंस गए थे तब पुलिस ने उन्हें नहीं बचाया था, तो इसलिए पुलिस भी उनके दुश्मन है। ये सुनकर अर्नेस्ट के फॉलोवर पुलिस पर हमला कर देते हैं, जिसके बाद दोनों के बीच में गोलीबारी होने लगती है। इस दौरान कई सारे फॉलोवर गोली लगने से मर जाते हैं और अर्नेस्ट को भी गोली लगती है, साथ ही उसके कपड़ों पर भी आग लग जाती है, तो इसलिए खुद को बचाने के लिए वो स्विमिंग पूल में कूद जाता है। इस दौरान Maxxxine अपनी पॉकेट से एक चाकू निकालकर रस्सियों को काटकर खुद को आज़ाद कर लेती है, लेकिन जब वो वहां से भाग रही थी तो एक फॉलोवर उसे पानी के अंदर खींच लेता है। तब Maxxxine उसी चाकू को उसके चेहरे में घुसाकर उसे जान से मार डालती है और स्विमिंग पूल से बाहर निकलती है। कैट और बॉबी Maxxxine को वहीं पर रहने को बोलकर अर्नेस्ट को पकड़ने जाते हैं, जो इन सभी हंगामे के बीच में Hollywood साइन की तरफ भाग गया था। लेकिन Maxxxine वहां नहीं रुकती है और एक चाकू लेकर वो भी अर्नेस्ट को मारने के लिए निकल जाती है। वहां पर जाने पर Maxxxine देखती है कि बॉबी को गोली लगी है, जो कि अर्नेस्ट ने ही उसे मारी थी। कैट Maxxxine को बॉबी का ध्यान रखने को बोलकर खुद अर्नेस्ट को पकड़ने जाती है, लेकिन कुछ ही टाइम में बॉबी मारा जाता है। मरने से पहले वो बस यही कहता है कि वो भी एक Hollywood का स्टार बनना चाहता था, लेकिन उसकी किस्मत ने उसका साथ नहीं दिया। लेकिन उसे इस बात की खुशी है कि वो Hollywood के साइन के पास में आकर मरा। उसके बाद में Maxxxine बॉबी की गन लेकर फिर से अर्नेस्ट को ढूंढने लगती है, पर उसे वहां पर कैट जख्मी हालत में मिलती है, जिसकी आंखों में भी अर्नेस्ट का क्रॉस घुसा हुआ था और कुछ ही समय में कैट भी मर जाती है। लेकिन मरने से पहले कैट ने अर्नेस्ट को गोली मारी थी, जिससे कि अर्नेस्ट वहीं पर जख्मी हालत में पड़ा हुआ था। अब अर्नेस्ट में इतनी ताकत नहीं थी कि वो अपनी बेटी Maxxxine को मार पाए और गन भी Maxxxine के हाथ में ही थी। तब तक हेलीकॉप्टर से पुलिस भी वहां पर पहुंच चुकी थी, जो कि Maxxxine को गन छोड़कर सरेंडर करने को कहती है। लेकिन Maxxxine ने तो यहाँ पर अपने पिता अर्नेस्ट को मारने का मन बना लिया था। वो तो इमेजिन भी करने लगी थी कि अगर वो अर्नेस्ट को मारेगी तो लोगों के सामने वो हीरो बन जाएगी और न्यूज़ चैनल पर उसके इंटरव्यूज होंगे। एलिजाबेथ उसकी लाइफ पर बायोपिक बनाएगी और वो Hollywood के बहुत ही बड़ी स्टार बन जाएगी और उसकी मूवी Puritan II भी सुपरहिट मूवी होगी। वो उसे मारने से पहले वही लाइफ बोलती है जो कि अर्नेस्ट ने ही उसे सिखाई थी, I will not accept the life I don't deserve. और अपने अच्छे फ्यूचर का सोचकर Maxxxine अपने पिता अर्नेस्ट के सर पर गोली मारकर उसकी जान ले लेती है, जिससे कि अर्नेस्ट का पूरा सर टुकड़ों में फट जाता है।
अब कहानी एक महीने के बाद में शुरू होती है, जहाँ पर Maxxxine को देखते हैं जो कि एक न्यू लुक के साथ में Puritan मूवी की शूटिंग में बिजी थी और वहां पर मोल्ड से बना हुआ उसका एक डुप्लीकेट सर रखा गया था जो कि बिल्कुल Maxxxine की तरह दिखाई दे रहा था और यह कटा हुआ सर इस मूवी का पोस्टर बनेगा जो कि Maxxxine को बहुत ही पसंद आता है। और Maxxxine की Hollywood स्टार बनने की खुशी के साथ साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। दोस्तों MaxxxineMovie X मूवी का थर्ड पार्ट है और इसके पहले एक Pearl मूवी भी आई थी जो कि X का प्रीक्वल है। तो देखा जाए तो टोटल तीन मूवी है और मैंने तीनों को ही बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया है। तो अगर आपने उन एक्सप्लेनेशन को नहीं देखा है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उनकी लिंक डाल दूंगा, आप वहां पर जाकर उन्हें देख सकते हैं। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि जल्दी मैं आपके लिए और भी इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आने वाला हूँ।